जी हाँ दोस्तों, पूरी दुनिया के अंदर ये न्यूज़ इस वक्त काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है कि internet explorer 27 साल बाद Microsoft इसको बंद करने जा रहा है। Microsoft ने अनाउंसमेंट पहले कर दिया था, internet explorer की सर्विसेज 15 जून से हमेशा के लिए बंद हो जाएंगी। 1995 में internet explorer का जन्म हुआ था, या फिर हम बात करें इसको लॉन्च किया गया था, और काफी ज्यादा ये एक अच्छा ब्राउजर था। 2003 में 93% तक सक्सेस जो रेशियो था वो पहुंच गया था 93%। और यहां पे अगर बात की जाए इसके कुछ और डिटेल के बारे में, तो यहां पे डिटेल बहुत कुछ है कि शुरुआती टाइम पे जो इसके मेंबर थे, 6 मेंबर थे जिन्होंने इसको लॉन्च किया था, और ये प्रोजेक्ट 1994 में थॉमस रियर्डसन ने शुरू किया था, और उसके बाद ये धीरे-धीरे चलता गया। धीरे-धीरे चलने के बाद ये ब्राउजर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया लोगों के लिए, और मार्केट में इसकी हिस्सेदारी 95% तक बढ़ गई थी, जैसा कि मैंने आपको बताया। आखिरी वर्जन जो इसका आया वो था internet explorer 11, जो कि काफी टाइम तक चला और जो कि लॉन्च किया गया था 2013 में, और उसके बाद इसको लोगों ने काफी ज्यादा सराहा। लेकिन अभी मार्केट में एक यही न्यूज है कि internet explorer बंद होने वाला है और अब आपको ये देखने को नहीं मिलेगा 15 जून के बाद। आपको नहीं पता है तो बता दूं कि internet explorer जो है 1995 में Windows 95 में एज अ एडन्स लॉन्च किया गया था। अब यहां पे बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये सवाल पैदा हो सकता है कि अब इसके बाद क्या होगा, कौन सी वेबसाइट्स हैं जो कि नहीं चलेंगी, और बहुत सारे लोग जो विंडोज 7 यूज करते हैं उनका क्या होगा, विंडोज 10 पे कब से ये गायब हो रहा है। जैसे कि देखिए मैं विंडोज 10 यूज करता हूं, अगर मैं यहां टाइप करूं internet explorer तो यहां मुझे internet explorer देखने को भी मिल जाता है। 15 जून के बाद यहां पे जब नया पैच अपडेट आएगा तो यहां से ये हटा दिया जाएगा। हाँ, इसके बदले में यहां पे मुझे जरूर, जैसे ही मैं internet explorer टाइप करता हूं मुझे माइक्रोसॉफ्ट एज देखने को मिलता है, जो कि लेटेस्ट इसका ब्राउजर है। अब रिप्लेस करेगा माइक्रोसॉफ्ट एज किसको, internet explorer को। अगर आप बात करें Windows 11 की, बहुत सारे लोग Windows 11 यूज करते होंगे, तो Windows 11 में क्या है, अगर आप जाते हैं और वहां पे अगर आप टाइप करते हैं internet explorer तो आपको वहां पे कुछ भी देखने को नहीं मिलने वाला है, क्योंकि वहां पे कंप्लीटली पहले से ही Windows 11 में सारी चीजें गायब कर दी गई हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको मिलेगा वहां पे वो देखने को तो वो है माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर। अब जैसे कि आप देखिए यहां पे अगर मैं सर्च पे टाइप करूं तो सर्च पे मुझे क्या देखने को मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ मुझे यहां देखने को मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर। अगर मैं यहां पे इंटरनेट टाइप करता हूं तो आप देखेंगे यहां पे टाइप करने के बाद इंटरनेट की प्रॉपर्टीज आपको दिख जाएंगी, ब्राउजर हिस्ट्री दिख जाएगी, लेकिन टॉप पे आपको दिखेगा माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर। मतलब कि internet explorer completely Windows 11 से पहले ही हटा दिया गया है। हाँ, उसके अलावा विंडोज 10 पे चल रहा है तो विंडोज 10 पे आपको 15 जून के बाद देखने को नहीं मिलेगा। विंडोज 7 की जो सर्विसेज है कंप्लीटली स्टॉप हो चुकी हैं, Microsoft इसमें कोई भी अपडेट नहीं देता है तो उसमें हम बात नहीं करने वाले हैं।
अब आइए देखते हैं कुछ और चीज़ों के बारे में जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे कि Microsoft की वेबसाइट पे बहुत सारे सवाल हैं जो कि आपके दिमाग में आ रहे होंगे, उसके बारे में यहाँ पे आपको जवाब दिया गया है। जैसे कि 15 जून के बाद ये रिटायर हो जाएगा और आपको देखने को नहीं मिलेगा, और इसके रिप्लेसमेंट में आपको देखने को मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर, जैसे कि आपको सामने यहाँ पे दिख रहा है। अब यहाँ पे क्या है, आप देखिए यहाँ पे क्या है, जब अनाउंसमेंट कब किया गया था, अनाउंसमेंट किया गया था कि internet explorer जो 11 है डेस्कटॉप एप्लीकेशन रिटायर अनाउंसमेंट किया गया था 19 मई 2021 को। उसके बाद जो 365 के एप्लीकेशन से उससे अगस्त 17 2021 में उसे हटा दिया गया था कंप्लीटली। उसके बाद अब नंबर आया है internet explorer 11 का, जो डेस्कटॉप एप्लीकेशन है उसको रिटायर किया जा रहा है। आपके लैपटॉप डेस्कटॉप कहीं पे भी नहीं चलेंगे। रीजन क्या है? रीजन यह है कि इंप्रूव होगी कंपैटिबिलिटी। आपने कई बार देखा रहा होगा कि कुछ बहुत सारी वेबसाइट्स होती थी, जब आप internet explorer पे ओपन करते थे वहां पे ओपन नहीं होती थी, आपको एड कंपैटिबिलिटी बोर्ड पे उसको चलाना पड़ता था और वहां पे भी बहुत सारी चीजें प्रॉब्लम करती थी जहां पे आप उसको सही से ओपन नहीं कर पाते थे। Microsoft ने क्या किया, Microsoft ने फिर उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट एज को लाया, किसके प्रोजेक्ट पे, क्रोमियम प्रोजेक्ट पे, टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है माइक्रोसॉफ्ट एज, और जहां पे सारी चीजें आपकी अच्छे से चलती हैं, जहां पे आपको कंपैटिबिलिटी की कोई भी जरूरत नहीं पड़ती है। उसके बाद दूसरा रीजन है स्ट्रीमलाइन करना प्रोडक्टिविटी को, मतलब आपकी जो प्रोडक्टिविटी है उसको इन्हेंस करना। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीजें माइक्रोसॉफ्ट एज में देखने को मिल जाती हैं जो कि आप internet explorer में नहीं देख पाते थे, और यहाँ पे आपको काफी ज्यादा इजी और स्मार्ट, उसके साथ साथ क्विक वे में सारी चीजें देखने को मिलती हैं और आप आसानी के साथ यूज कर पाते हैं as compare to other browser भी, जैसे कि आप बहुत ज्यादा यूजफुल हैं, फ्रेंडली हैं किसके, Microsoft के साथ साथ गूगल क्रोम ब्राउजर के। अब यहां पे एक और चीज है जिसका रीजन है बेटर ब्राउजर सिक्योरिटी। हाँ बिल्कुल ये जरूर था, कई बार लोग कहते भी थे कि internet explorer इतना ज्यादा सिक्योर नहीं है, फिशिंग, मालवेयर अटैक्स इसमें बहुत ज्यादा होते हैं जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम आती है। तो यहां पे Microsoft ने internet explorer को अब रिप्लेस करने वाला है माइक्रोसॉफ्ट एज के साथ, 15 जून के साथ आप वही यूज कर पाएंगे। और यहाँ पे और क्या भी चीजें होंगी, आप कस्टमर को काफी ज्यादा एक्सपीरियंस अच्छा मिलने वाला है। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीजें, जो नई चीजें जो कि अपडेशन में आपको नहीं मिलती थी internet explorer के अंदर, वो आपको दिखने वाली हैं और आपको काफी ज्यादा फायदा होने वाला है। तो अगर आपने अभी तक यूज नहीं किया था, अब यूज करना स्टार्ट कर दीजिए और माइक्रोसॉफ्ट एज अब आने वाले वक्त में आपका ये नया ब्राउजर होगा। internet explorer को आपको भूलना पड़ेगा और इसकी तारीख जो है वो है 15 जून। 27 साल के बाद Microsoft ने आखिरकार वो फैसला ले ही लिया कि अपने सबसे चहेते ब्राउजर internet explorer को करने वाला है डिसकंटिन्यू। तो अगर आपको मेरी ये जानकारी, मेरी इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो, इसको लाइक, मतलब कि मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी जान सकें, समझ सकें और इसको देख के अपनी आदत डाल लें किस पे, माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र पे। हाँ, जो लोग इसके internet explorer में बहुत सारे उन्होंने बुकमार्क कर रखे होंगे, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर इंस्टॉल करने के बाद आपको इंपोर्ट ऑप्शन वहाँ पे बाय डिफॉल्ट मिल जाएगा और आप सारी के सारी चीज़ें इंपोर्ट कर सकते हैं।